वेलकम फ्रेंड्स मैं को वेर पार्टिदार मेरे चैनल में आपका आप दिख स्वागत करता हूँ दोस्तों अज के वीडियो में देखेंगे कि इंप्लोई के SSO लॉगीन में उसका NPS नंबर और यहाँ पर पॉलिसी नंबर कई बार जुड़ा नहीं होता है या कभी-कभी कोई और रेकॉर्ड अपडेटिंग सौने की वज़े से यहाँ से ऊड़ जाता है यहाँ पर SSO पॉलिसी नंबर में देखेंगे कि यहाँ पर SSO पॉलिसी नंबर गायब है जबकि Employee 2008 की पॉस्टिंग का है यहाँ पर उसकी Right of First Deduction डेड़ भी यहाँ पर अपडेट की हुए एक अपरेल 2021 लेकिन फिर भी यहाँ पर उसका SSO पॉड़ा हुआ है ऐसी Situation में क्या होता है कि जब अपन Pay Manager पर Salary Process करते हैं तो उसकी Salary रूप जाती है तो आज के वीडियो में अपन यही देखने वाले हैं कि यहाँ पर SSO पॉलिसी नंबर कैसे एड़ करें दोस्तो चाहे Employee का NPS नंबर हो यही प्राण नंबर हो चाहे SI Policy नंबर हो इसका Process का जो Message है वो WhatsApp पर महिने बर पहले से Share हो रहा है लेकिन आज के वीडियो में अपने इसको Practical करके देखेंगे और यह मैं DDO के SSO पर Process करके बता रहा हूँ यह आपके Personal SSO Login पर नहीं होगा डेडियो के SSO Login पर यह नंबर हो जाएगा दोस्तो इसके लिए आप डेडियो का SSO Login करेंगे यहाँ पर Customer और Customer में नीचे डेडियो पर आपके SSO Login में यह नहीं आएगा डेडियो का SSO Login अलग होता है यह तो मेरा Personal SSO Login है इसलिए इसमें डेडियो एड है अब क्या होता है कि यहाँ पर डेडियो यह डेडियो का SSO Login है इसमें Employee की Tab से आप उस Employee को Select करेंगे ट्रांजेक्शन ट्रांजेक्शन आप्टर Employee, Employee को Select करने के यहाँ पर टीन आप्शन आपको मिलेंगे इसमें पहला आप्शन है यहाँ पर Employee Name से ही सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पर मैंने Employee का नाम टाइप कर लिया Employee ID, Employee Name, Date of Birth वगर इसमें आपन किसी भी Employee ID पर क्लिक किया यह Employee की Detail आपन होगा अब यहाँ पर Editable है अपने लिए Contact Detail है Service Detail, Scheme Detail और Families अब सबसे पहले तो आपको जो काम करना है वो मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि आप जैसे ही इसमें एडिट करेंगे तो आपकी Family Detail है वो यहाँ से हट जाएगी इसका Screen Short आपको पहले से ले लेना है यह Employee की Family Detail है यह Editable करने के बाद में वापस हट जाती है तो इसको आप वापस एड़ करें अब आजाते हैं अपन Scheme Detail Scheme Detail पर अपनको यहाँ पर Policy Number एड़ करना है बाकी इसकी Total Information यहाँ पर Update है तो इसको पहले इसी Situation में अपन यहाँ पर Submit कर देंगे Are you sure you want to Submit? अब यह Submit हो गया Data Saved Successfully तो यह Data Saved Successfully अब यहाँ पर क्या होता है कि वापस अपन जाएंगे और यह आपको Login करना है केवल Morezilla Firefox में सपोर्ट करेगा अब अपन यहाँ पर Scheme Detail में जाएंगे Scheme Detail में वो Number अपन यहाँ पर Policy Number एड़ करेंगे पहले यह Policy Number एड़ नहीं हो रहा था अपने लिए अब Editable हो गया है Editable होने के बाद में यहाँ पर अपने Employee का Policy Number एड़ कर दिया यह Employee का ऐसा ही Policy Number है यहाँ पर Location नहीं है तो यह आप Location डाल सकते हैं अप District Location है यहाँ और यहाँ पर आपके जो भी पॉलिसी पॉंड में डेड़ है वो सम्मिट कर सकते हैं मुझे तो केवल यहाँ पर केवली एक Number एड़ करना है तो मैं वही प्रोसेज आपको इस वीडियो में बताऊंगा बाकी की Service Detail Star Filed Are Mandatory हाँ पर यह मैंसेज यह एरर जो पपप मैसेज दे रहा है वो बहुत ही critical है इसको यह कह रहा है कि Service Detail Star Filed Are Mandatory इसमे Service Detail में क्या नहीं है इसमें Service Detail में यहाँ पर डिडियो नेम नहीं है उसके बाद में Office नेम नहीं है और Employee की Category नहीं है और designation नहीं है यह चार च पर चीज़िए सेLECT करने के लिए क्या process करना है वह आप वीडियो के अंत में देख सकते हैं लागि मैं तो भी यहाँ पर ले आता हूं अब अब यहां पर आप डायरक्ट क्लिक करेंगे तो यहां पर डीडियो का नेम नहीं आएगा जब डीडियो का नहीं आएगा तो यहां पर आपिस नेम भी सेलेक्ट नहीं होगा अब देख रहे हैं मैं कोई बार कोशिश कर रहा हूं लेकिन यहां पर यह आपिस नेम और डीडिय यहां पर अपन को चाहिए डिडियो नेम कैसे आएगा वह आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तब ही आप कर पाएंगे इसके लिए यहां पर SIF यूनिट और यहां पर क्लिक करें तो यह डिडियो की लेस्ट आजाएगी अब डिडियो की लिस्ट से आपको डिडियो सेल कर लिया यहां पर आ गया ओफिस नेम और केटेग्री अपने पहले ही सेलेक्ट यह सबोडिनेट सर्फिस है अब यहां पर डेजिगनेशन के लिए आपको थोड़ा सा वैट करना है यहां पर क्लिक करने के बाद में थोड़ा वैट करेंगे तो यह ओपन हो जाएगा अब इ message error message दे रहा था वो यही कह रहा था कि आप पहले read your name वगड़ा यह सब्सक्राइब कर लिए अब इसको कर लिए अब इसको कर लिए अब submit are you sure you want to submit okay यह data serve successfully और अब आप देखेंगे तो employee का scheme detail में number add हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते हैं employee का SI policy number add हो गया यह number आप 10 बार login करेंगे चाहे 25 बार login करेंगे अब यह delete नहीं होगा मैंने पहले आपको बताया था कि यहाँ पर employee की family detail है वो उड़ सकती है लेकिन यहाँ पर employee की family detail भी वापस आ गई है इसमें भी आपको वापस दोबारा add करने की जर्रत नहीं है तो मतलब कितना अच्छा प्रोसेज है यह बड़ा टेक्निकल प्रोसेज है यह वाट्सप वगरा पर चल रहा था कि मैंने यहाँ पर आप वो प्रैक्टिकल करके इसको बतल करता हूं कभी कभी employee के personal pay manager से कोई request add करते है अपन तब भी उड़ सकता है या फिर कोई editing करने जाते हैं तब भी यह उड़ना possible है आप थोड़ा ध्यान रखें और अपना नंबर इस टाइप से गर उड़ गया है तो आप चाहे आपका प्रान नंबर हो तो आप ऐसे डीडिय यह थी एक practical जानकारी जो मैंने इस वीडियो के मादम से शेयर किये दोस्तों जानकर यह अच्छे लगे तो वीडियो को like and share जरूर परें thanks for watching my video मेरे record में सब कुछ बिलकुल ही update मिलता है अब मैंने आपको last moment बोला था कि यहाँ पर radio name वगरा नहीं आ रहे थे तो उसको यहा के लिए मैंने यहाँ पर SIF unit जो अपने district है उसको पहले unselect कर लिया unselect करने के बाद में उसको दोबारा select कर लिया select करते ही यहाँ पर radio बगरा सभी open हो जाएगा office name भी यहाँ पर radio select करते ही आपका office name आ जाएगा और office name के बाद में यहाँ पर category आ जाएगी subordinate service और यहाँ पर designation के लिए थोड़ा साब को click करने के बाद में वैट कर लेना है तो यहाँ आपका designation भी आ जाएगा यह सारी information यहाँ पर ऐसे हो जाएगी तो दोस्तों यह थी एक बहुती टेक्निकल जानकरी जो वाटसप पर message वगरा वाइरल हो रहा था तो उसी के according यह आपर आपको practical करके बता दिया और यह practical process आप किस पर करेंगे only morezilla firefox thanks again